वेस्ट आप गाई दिस इस पवन क्यार यू आर वाचिंग माई यूट्यूब चैनल पीक एफ दी तो आज का वीडियो का टोपिक जो बहुत ही इंट्रस्टिंग और इंपोर्टन्ट है तो हम आज बात करेंगे फीड मैनेजमेंट जो की बाइफ लो के लिए बहुत ही इंप हैं आप करेंगे जो आपको हम 에게 करके बताएंगे किसे मेन बैल्यू कैसे इसको में पूरा अबनांगे पिसके टाइप टाइम डालनी हैं हम तो लेट सटांट आँने हैं हमने हमारे है टेंक बन से औरह फिष दी राफू फिश जilt hosts रंनल! कि यह ग्रोथ है हमने यह 20 पीस पकड़ लिया है तो हम उसका बेट करेंगे तो कितना बेट निकलता है उसके साथ से मिसका मेन वैल्यू निकाल गे उसके साथ से मेनेजमेंट भी आपको बताएंगे जो हमने जीरो लाइन का बच्चा डाला था जीरो साइज का तो आज हम हम च करेंगे जीश एक ā करेंगे तोई पस्था एक प्क घ्रिवारा कर्भी जो कितन adap舒 nelle नवदयcreat长 से कितना प्रून है पिक दुदरता के तों समक्ष भाला है जाम स्टिक्स़्म्न जीरो औरोले कितना का उसके आपको उसके उदान जीरिण हमें communalता है जीरी हम草से हुआ है आप है तो डिए तो जैसे आप देख रहे हैं कि हमारी जो 10 पी समने इसमें डाले थे उसका यो वेट है 67 आया है तो यह वन के लिए हमारा वाटर है तो आप देख सकते हैं लाई जोगी हमारी 11 पीश का वेट 67 ग्राम उसको 67 से और मीन वैल्यू निकाल लेंगे मीन वैल्यू निकाल के जो हमारी टैंक में थर्डि पैंटिसो पीस डाले ले तो उसको पांसो पीस की मोल्टैल्टी मानके और त्यांने कर लेनर दो निकाल लेंगे धेशन फीक। गार है जैसे के हमारे टैंक में कुस्ट मेट के चक्राइब हो तो मैं इसका वेल्यू निकाल करके मैं आपको डिटेल में भी आलका नडीघे को 1977 67 जो मारा आया था 67 और डिवाईड 11 परशुम करने के बाद जो भी एल्यू को परसंटेजर दीन चार परसंट निकाल लेंगे वो फीड वैल्यू आजेगी हमारी अथ पर उतनी फीड हम तो सुभह और शाम दो टाइम अपने फीश को फीडिंग कराएंगे तो अब है हम्ने उन आक बन का जो घूट की है अब हमने जो ύन की अब हम नी विर चैक की आप हम घूट की करेंगे जो हमने तुम हमें फिश डाली हूए है तो हम अब उसकी उसके भी growth check करेंगे उसका भी feed management निकालेंगे तो आपको बताएंगे लाइब करें तो जैसे हमने आद टैंक 2 में यह फिश पकड़ी है तो आप देख सकते हैं इसके हमने में at least 15 पकड़े हैं तो हम बेट जो गया 10 का करेंगे देखते हैं इसका मीन वैल्यू गया निकल दी है तो यह इसकी फ्रिश जो मराख विशेस्ट की growth थोड़ी कम है तो फिर भी ठीक है बन मंथ में इकनी growth होगी है हम satisfy है तो अभी आपके सामने हम करते हैं कि आपके तो यह एक किलो हमने पाना बाटर लिया हुआ है आप देश सकते हैं इसकी वैल्यू एक किलो तो हमने बुगां कि में दर की हुआ है यह एक फिश है चार ग्राम की यह हमारी है मराख फिश झाल तो दे सकते हमने इसमें लगबग 12 पीस ला ले हैं तो उसका जो बेट है वह आया 14 ग्राम उसका जो गेट है 39 ग्राम आया है जैसे की देख लिए हमारी फिश है जो टू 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 गिया और इसमें मराग हमने डाली है मराग के जो नीचे नीचे बैठके रहना हमें जो डूड़ता कि इसकी ग्रोथ बहुत स्लो है पर अब कुछ पीस देख रहे हैं इसमें कि अगर हम इसमें कोई कमी है तो आप नीचे कमेंट करके बतास रहते हैं तो जी आथ का टोपिक बहुत इंपोर्टर था फीड के रिगार्डिंग होगी फीड के जो फीड फीड फिश लेगी उस फिश की ग्रोथ फीड के डिपेंड है कि फीड किस टाइम डालनी है कब डालन है तो जीरो साइज का जो हमने बच्चे डाला था तो हम इसको आठ हाट गंटे बाद फीडिंग करवाते थे तो अब हम आज हमने ग्रोथ चेक की है तो हम उसके साथ अपना फीड मैने मेंट बनाएंगे तो जो आपके साथ मारे ब्रदर सुरींदर आपके साथ करेंगे जै में वेल्यू निकाल तीन या चार परसेंट और दो टाइम दो आप सुबह और शाहन जो भी इसकी ग्रोथ वही एक मत बाद में फिर हम 15 दिन बाद में फिर हम चेक करेंगे 15-15 दिन का में शेडीन बना लेंगे 15-15 दिन पाद में चेक करेंगे और उसकी फीड को सैट करते र अबर फिर फिर भी क्यों लगा के चला हो पांक सोपीस एंगे तो तीन हजार पीज दो नुड़ को में थीन दीन आर्पीस नोगे होगे तो गड़े खिए अगजान दो फ्रेट से और तॉ हम जो इनफरमेशन आपके साथ शेयर कर रहे हैं अगर आपको हमारी वीडियो इची तो प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल तो इसके आगे मैं अपनी वह लेकर आ रहा हूं एक एक सीरीज लेकर आ रहा हूं वाइव फुल डिटेल में लेकर आ रहा हूं उसका एक पॉइंट में आपको अपने चैप्टर में एक्स्प्रेंड कर